Hello friends, welcome to my channel. Friends, Mrs Kohli की तरफ से प्यार भरा नमस्कार, सत श्री अकाल, आदाब। दोस्तों, एक बार मैं फिर हाजिर हूँ एक नई रेसिपी के साथ। आज हम बनाने वाले हैं लौकी की कोफ्ता। तो ये बहुत ही सॉफ्ट कोफ्ता बनकर तैयार होते हैं, जिस तरह से गुलाब जामुन होता है ना, उससे भी ज़्यादा सॉफ्ट। ये देखिए, मैं आपको दिखा रही हूँ, बहुत ही टेस्टी हमारी ये कोफ्ता करी बनकर तैयार होती है फ्रेंड्स। और इसकी ग्रेवी तो इतनी ज़बरदस्त बनती है ना, मैं आपको क्या बताऊँ, बहुत ही थिक ग्रेवी इसकी बनाकर हमने तैयार की है। ये देखिए, बिल्कुल भी पानी अलग या कोफ्ता अलग आपको दिखाई नहीं देगा। जिस तरीके से आज हम बना रहे हैं, इसे ज़रूर ट्राई कीजिए। तो चलिए फिर स्टार्ट करते हैं और देखते हैं किस तरह से बनाएंगे। तो सबसे पहले हम बनाएंगे कोफ्ता। तो उसके लिए मैंने ये देखिए मीडियम साइज़ की दो लौकी लिए हैं, बिल्कुल कच्ची फ्रेश लौकी है। इसे मैंने अच्छी तरह से धोकर वॉश कर लिया है, क्योंकि इसे मैं छील कर करने वाली हूँ ग्रेटर से ग्रेट। तो बिल्कुल बारीक वाली साइड से हम इसे ग्रेट करेंगे, तो कर लेते हैं। तो ये देखिए फ्रेंड्स, मैंने ग्रेटर से ग्रेट कर लिया है। अगर इससे भी ज़्यादा बारीक वाला आपके पास ग्रेटर है ना, तो आप उससे कीजिएगा। तो अब हम क्या करेंगे, अब मैं पानी इसका बिल्कुल स्क्वीज़ कर लूँगी। जितना भी इसमें पानी है, ज़्यादा पानी नहीं है इसमें, जितना भी है उसे स्क्वीज़ करके अलग से रख लेते हैं और फिर बनाते हैं हम इसके बढ़िया से कोफ्ते। तो मैं आपको दिखाती हूँ स्क्वीज़ करने के बाद। तो ये देखिए, मैंने अच्छी तरह से स्क्वीज़ कर लिया है इसे, तो ज़्यादा पानी इसमें से नहीं निकला है। तो इसे या तो ग्रेवी में डाल लेंगे पानी को, या इसे इसमें आटा वगैरह लगा लेंगे। तो अब हम इसमें डालते हैं कुछ और चीज़ें। तो जिसमें मैं डाल रही हूँ एक कटा हुआ प्याज, साथ में कटी हुई हरी मिर्च, बहुत ही बढ़िया फ्लेवर आता है इससे, इस तरह से। और आधा चम्मच मैं डाल रही हूँ इसमें जिंजर पेस्ट। अब हम डालेंगे इसमें काफ़ी सारा हरा धनिया। तो कोफ्ता अच्छा बना होगा ना, तो तभी उसकी ग्रेवी भी बढ़िया बनेगी और खाने में बहुत टेस्टी लगेंगे। तो आधा चम्मच मैं डाल रही हूँ साबुत जीरा और थोड़ी सी मैं डाल रही हूँ इसमें अजवाइन फ्लेवर के लिए। अब हम डालते हैं इसमें कुछ मसाले। ये मैंने लिया है कोरिएंडर पाउडर यानी कि धनिया पाउडर। थोड़ा सा मैं डाल रही हूँ इसमें नमक, थोड़ी सी लाल मिर्च ऐड कर रही हूँ, क्योंकि मैंने अभी जो तीखी वाली हरी मिर्च इसमें ऐड की है तो उसकी वजह से मैं थोड़ी कम लाल मिर्च डाल रही हूँ। और ये मैंने हल्दी पाउडर डाल दिया इसमें, और ये है गरम मसाला। तो इन सभी चीज़ों को हम अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। उससे पहले हम इसमें ऐड करते हैं बेसन। तो चार चम्मच के करीब मैं इसमें बेसन डाल रही हूँ। तो पानी इसमें से मैंने स्क्वीज़ किया है ना, इसलिए ज़्यादा बेसन इसमें नहीं लगेगा। तो अगर ज़्यादा बेसन लगता है ना, तो वो फिर बेसन बेसन रह जाता है, तो लौकी का स्वाद बिल्कुल ख़त्म हो जाता है। इसलिए थोड़ा सा इसे स्क्वीज़ कर लीजिए, पानी इसका निकाल दीजिए, फिर इसमें बेसन ऐड कीजिए। तो ये देखिए, अब देख लेते हैं कि हमारे कोफ्ते जो हैं, ये देखिए बन रहे हैं, आराम से बन रहा है कोफ्ता। तो बस इसमें और बेसन ऐड करने की ज़रूरत नहीं है। तो फ्रेंड्स, मैं इसके कोफ्ते बना लेती हूँ, फिर मैं आपको दिखाती हूँ। तो फिर इसे करेंगे फ्राई। तो लीजिए, सभी कोफ्ते हमने बनाकर तैयार कर लिए हैं और ऑयल मैंने गैस की फ्लेम ऑन करके रख दिया है। ऑयल अच्छी तरह से गर्म हो चुका है। डाल देते हैं इसमें फ्राई करने के लिए कोफ्ते। तो जितने इस कढ़ाई में आएँगे मैं उतने पहले फ्राई करूँगी और बाद में थोड़ी सी स्पेस बन जाएगी तो बाकी के भी ऐड कर देंगे। और फ्रेंड्स, इसे एकदम से ना हमें चलाना नहीं है, नहीं तो कोफ्ते टूट जाएँगे। तो इसे इस तरह से ना थोड़ा शेक कर दें कढ़ाई को, तो ऑयल में अच्छी तरह से ये आराम से शेक हो जाएँगे। अब हम क्या करेंगे, इसे पलट देते हैं। ये देखिए, तो फ्लेम मैंने हाई फ्लेम पर ऑयल को गर्म किया था और उसके बाद मैंने फ्लेम कर दी है मीडियम। तो मीडियम फ्लेम पर इसे हमें आराम से पकाना है क्योंकि अंदर तक हमारे कोफ्ते पकने चाहिए। तो उलट पलट करते हुए इसे अच्छी तरह से फ्राई करेंगे। और देखिए थोड़ी सी स्पेस बन गई थी तो मैंने बाकी के कोफ्ते भी इसमें ऐड कर दिए हैं। और पहले वाले कोफ्ते बहुत ही बढ़िया कलर, गोल्डन कलर आ गया है। बस इससे ज़्यादा हमें इसे और फ्राई नहीं करना है क्योंकि ये बहुत अच्छी तरह से पक चुके हैं। तो पहले हम ये वाले निकाल लेते हैं गोल्डन वाले, और बाकी वाले जो बाकी हैं उनको पकने देंगे अच्छी तरह से और बाद में उन्हें भी निकाल लेंगे। तो उसके बाद हम तैयारी करेंगे हमारी ग्रेवी की। तो पहले मैं कोफ्ते निकाल लेती हूँ, अच्छी तरह से फ्राई करके सारे साइड पर रख देंगे। तो इन कोफ्तों को भी फ्राई करके निकाल लेंगे। तो कोफ्ते तो हो गए हमारे तैयार। अब हमने कढ़ाई दूसरी रख दी और डाल दिए तीन चार बड़े चम्मच ऑयल। तो अब हम इसमें डालते हैं कुछ खड़े मसाले। तो जिसमें मैंने लिया है तेज पत्ता, बड़ी इलायची, जीरा, दालचीनी, हरी इलायची, लौंग और काली मिर्च। तो इन्हें हमें अच्छी तरह से ऑयल में फ्राई करना है जब तक इनका फ्लेवर ना आ जाए ऑयल में। देखिए कितना बढ़िया कलर आ गया। अब डालते हैं इसमें हमारे अनियन पेस्ट। दो मैंने प्याज लिए थे जिन्हें मिक्सी जार में चला लिया है और बना ली पेस्ट। अब अच्छी तरह से इसे भून लेते हैं जब तक हल्का कलर इसका चेंज ना हो जाए। तो ये देखिए फ्रेंड्स, कलर चेंज हो गया है ना। तो अब हम इसमें डालते हैं हमारे जिंजर गार्लिक पेस्ट एक बड़ा चम्मच।
लीजिए तो मिक्स करेंगे इसे भी अच्छी तरह से। और इसे भी हमें तब तक भुनना है जब तक इसका कच्चा फ्लेवर ना ख़त्म हो जाए और प्याज का और बढ़िया कलर ना आ जाए। तो थोड़ा सा मैं इसमें पानी ऐड कर देती हूँ, क्योंकि ऑयल मैंने कम ही ऐड किया था। तो अब इसे फिर मिक्स करते हैं एक बार और इसे अच्छी तरह से भुनने देते हैं जब तक इसका गोल्डन कलर ना आ जाए प्याज का। तो लीजिए फ्रेंड्स, बहुत ही प्यारा कलर हमारा आ चुका है प्याज, लहसुन, अदरक का। अब हम डालेंगे इसमें हमारी टमाटो प्यूरी, जिसमें मैंने तीन हरी मिर्च को भी साथ में ही ग्राइंड किया है। तो ऐड कर देते हैं इसे और मिक्स करेंगे प्याज के मसाले में। और अब इस मसाले को हमें अच्छी तरह से भुनना है। तो लीजिए मिक्स तो हो गई, अब डालते हैं इसमें कुछ मसाले। ये लिया है मैंने टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक, साथ में डालते हैं लाल मिर्च का पाउडर आधा चम्मच, साथ में ही हल्दी पाउडर, ये है धनिया पाउडर आधा चम्मच से ज़्यादा है, और ये है गरम मसाला। तो करते हैं मिक्स और इसे हमें भुनना है कम से कम चार से पाँच मिनट लो टू मीडियम फ्लेम पर कवर करके। तो ये देखिए फ्रेंड्स, पाँच से छः मिनट हो चुके हैं, मैंने दो तीन बार चला भी दिया था बीच में और बहुत ही बढ़िया तरीके से हमारा मसाला अच्छी तरह से भुन चुका है। तो अब हम क्या करेंगे, अब हमें करनी है ग्रेवी को थोड़ा सा गाढ़ा, तो उसके लिए मैं इसमें ऐड कर रही हूँ बेसन। तो ये कच्चा बेसन है, तो इसे अच्छी तरह से करते हैं मिक्स, क्योंकि हमारी जो ग्रेवी है ना वो थिक बनेगी इससे इससे। तो इस बात का ध्यान दीजिए, ये ऐड ज़रूर कीजिए, तभी हमारी ग्रेवी बढ़िया बनेगी कोफ्ते के लिए। तो अब इसे भी हमें हाई फ्लेम पर कम से कम तीन से चार मिनट भुनना है। तो ये देखिए तीन से चार मिनट हो चुके हैं, देखिए कितना क्रीमी इसका टेक्सचर आ गया है और खुशबू भी बहुत ज़बरदस्त आ रही है, क्योंकि बेसन अच्छी तरह से भुन चुका है। बेसन अच्छी तरह से भुनना बहुत ज़रूरी है, इस बात का ज़रूर ध्यान दीजिएगा, क्योंकि अगर बेसन कच्चा रह गया ना तो फिर उसकी स्मेल रह जाती है। तो ये देखिए बहुत ही अच्छी तरह से हमारी ग्रेवी बनने के लिए तैयार है, क्योंकि मसाला अच्छी तरह से भुनना बहुत ज़रूरी है। तो अब हम इसमें ऐड करेंगे पानी। तो पानी मैंने एक गिलास इसमें ऐड कर दिया है। फ्रेंड्स, एक बात का ध्यान और आपको देना है, क्योंकि जो कोफ्ते होते हैं ना वो पानी को बहुत ही ज़्यादा एब्जॉर्ब करते हैं, तो उसके लिए हमें थोड़ी ग्रेवी को पतला रखना पड़ेगा। तो इस बात का आप ध्यान दीजिएगा। तो अगर मुझे थोड़ी गाढ़ी लगेगी तो मैं पानी और ऐड कर दूँगी। तो इसे पकने देते हैं।
तो कम से कम सात से आठ मिनट हो चुके हैं। लो फ्लेम मैंने कर दी थी और इसे आराम से पकने दिया है। ऑयल देखिए सेपरेट हो गया है ना। तो ये देखिए कितनी हमारी थिक बनी है ग्रेवी, सिर्फ बेसन की वजह से, क्योंकि ग्रेवी को गाढ़ा बेसन ही करता है। तो ये देखिए बहुत ही बढ़िया खुशबू भी आ रही है, क्योंकि हमने सभी खड़े मसाले भी इसमें ऐड किए हैं। तो अब बारी है इसमें कोफ्ते डालने की। तो कोफ्ते भी डालकर इसे कम से कम तीन से चार मिनट हम लो फ्लेम पर ही रख देंगे और इसे आराम से पकने देंगे जब तक हमारे कोफ्ते सॉफ्ट ना हो जाएं। तो देखिए कोफ्ते हमारे बहुत सॉफ्ट हो चुके हैं। तो डालते हैं इसके ऊपर हरा धनिया, हल्का सा मिक्स करते हैं। तो आप इस तरह से ज़रूर ट्राई कीजिए, आपको ये बहुत पसंद आने वाली है कोफ्ता करी। अगर आप नॉन वेज खाते हैं ना तो बिल्कुल वही फ्लेवर आता है इसमें। तो मैं थोड़ा सा इसमें कसूरी मेथी भी ऐड करूँगी, थोड़ा और बढ़िया फ्लेवर आएगा इससे। तो लीजिए कोफ्ता हमारा बिल्कुल तैयार है, कोफ्ता करी बिल्कुल तैयार है सर्व होने के लिए। तो मैं आपको नज़दीक से दिखाती हूँ कि ये किस तरह की बनी है। ये देखिए, देख रहे हैं ना कितनी हमारी जो ग्रेवी है थिक बनी है। तो आप इसे राइस के साथ खाएं, परांठे के साथ खाएं, तंदूर की रोटी के साथ खाएं, रुमाली रोटी के साथ खाएं, पूरी के साथ खाएं या सिंपल चपाती के साथ खाएं, जिसके साथ मर्जी खाएं, ये बहुत ही टेस्टी लगती है। तो दोस्तों अगर आपको मेरी वीडियोस अच्छी लगती है ना तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा, क्योंकि easy easy simple simple videos मैं आपके लिए लेकर आती रहूँगी। तो फिर मिलती हूँ एक और वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।